दोस्तों, इंडिया इंग्लैंड का World Cup match आज खेला जाएगा। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि इस मुकाबले में इन दोनों टीमों की Playing 11 क्या होगी और दोस्तों जानेंगे इस मैच में कौन सी टीम का पलड़ा भारी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जहां दोस्तों एक तरफ इस वर्ल्ड कप में सबसे बेहतरीन टीम भारतीय टीम के रूप में उभरी है, जहां भारत ने अब तक इस वर्ल्ड कप में एक भी मुकाबला नहीं हारा है और भारत की टीम लगभग सेमीफाइनल की कगार पर खड़ी है। तो दूसरी तरफ इंग्लैंड का प्रदर्शन इस पूरे वर्ल्ड कप में काफी फीका रहा है। यूं कह लें कि उनका प्रदर्शन इस वर्ल्ड कप में निचले दर्जे का रहा है। जहां इंग्लैंड की टीम पिछले वर्ल्ड कप की विजेता है, लेकिन उनका प्रदर्शन इस पूरे वर्ल्ड कप में सबसे खराब रहा है, जहां उन्होंने पांच में से केवल एक मुकाबला जीता है और चार में उन्हें हार मिली है। और इस तरह इंग्लैंड की टीम इस वर्ल्ड कप की रेस से लगभग बाहर हो चुकी है। ऐसे में इस वर्ल्ड कप की सबसे बड़ी टीम भारतीय टीम से उनका आज मुकाबला है और ऐसे में इन दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात कर ले तो इन दोनों टीमों के बीच वनडे इतिहास में 106 मैच खेले गए हैं, जिसमें से सत्तावन बार भारतीय टीम को जीत हाथ लगी है तो 44 मैच इंग्लैंड जीता है। ऐसे में इन दोनों टीमों के बीच वर्ल्ड कप में भी हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात कर ले तो इन दोनों टीमों के बीच वर्ल्ड कप में आठ मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से चार बार इंग्लैंड की टीम को जीत हाथ लगी है तो तीन मैच भारत ने जीते हैं और एक मैच ड्रॉ रहा था। ऐसे में यहाँ पर इंग्लैंड का हल्का बहुत पलड़ा भारी है, लेकिन दोस्तों जिस कदर भारतीय टीम इस वर्ल्ड कप की फॉर्म में चल रही है उसे हराना इंग्लैंड की बस की बात नहीं होगी। ऐसे में इन दोनों टीमों के बीच आज का ये वर्ल्ड कप मुकाबला दोपहर दो बजे खेला जाएगा और दोस्तों ये मैच लखनऊ के इकाना स्टेडियम में होगा। और दोस्तों आइए बात करते हैं इस मैच में इन दोनों टीमों की Playing 11 क्या होगी। पहले बात करें भारत की, तो भारत की तरफ से ओपनिंग बल्लेबाजी करते हुए कप्तान रोहित शर्मा के साथ शुभमन गिल दिखाई देंगे। तो मिडल ऑर्डर में विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, सूर्य कुमार यादव और रविंद्र जडेजा मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे। तो गेंदबाजी में मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज भारत की टीम की Playing 11 का हिस्सा बनते दिखाई देंगे। जहां दोस्तों हार्दिक पंड्या पूरी तरह फिट नहीं है और इस वजह से ही सूर्य कुमार यादव को इस मुकाबले में मौका मिल रहा है। अब इसके बाद बात कर ले इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड की तरफ से ओपनिंग बल्लेबाजी करते हुए जॉनी बेयरस्टो के साथ डेविड मलन दिखाई देंगे। तो मिडल ऑर्डर में जो रूट, बेन स्टोक्स, कप्तान जॉस बटलर, लिम लिविंगस्टन और मोइन अली मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे। तो गेंदबाजी में Chris Woakes, David Willey, Adil Rashid और मार्क वुड इंग्लैंड की टीम की Playing 11 का हिस्सा बनेंगे। और दोस्तों इस बड़े मुकाबले में इन दोनों टीमों की Playing 11 कुछ इस तरह दिखाई देगी। ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है ये बड़ा मुकाबला इन दोनों टीमों में से कौन सी टीम जीतेगी? आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।